दोस्तों, आप ये प्लांट जो देख रहे हैं, ये एक Chinese Orange का प्लांट है, जिसको कि mandarin ornamental orange plant और narangi आदि नामों से हम जानते हैं। और आज हम इसी प्लांट्स की केयर के बारे में बात करेंगे कि कैसे हम इसको कंपोस्टिंग करें, कैसे वाटरिंग करें और क्या हम इसके लिए सॉइल मीडिया रखें। तो दोस्तों, आप मेरी इस वीडियो में एंड तक बने रहिए और यदि आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब भी करें। तो दोस्तों, चलिए मैं आपको बताता हूँ इसके फ्रूट्स के बारे में। सबसे पहले इसका फ्रूट्स जो है आपको बिल्कुल संतरे के आकार का दिख रहा है, लेकिन नॉर्मल संतरे से ये काफ़ी छोटा आकार है। केवल इसका आकार आप चौवन्नी या अठन्नी के आसपास का इसका आकार होता है। और इसके अंदर जो पीसीज होते हैं वो बिल्कुल संतरे की तरह होते हैं, बहुत छोटे छोटे। और इसका टेस्ट जो है बीटर यानी कि खट्टा इसका टेस्ट होता है। इसका छिलका काफ़ी पतला होता है, लेकिन छिलका इसका खाने में कड़वा नहीं होता। और इसकी कई तरीके से रेसिपी बनाई जाती है। इसमें शुगर में इसको मिक्स करके मार्लेट भी इससे तैयार किया जाता है, मुरब्बा जिसको हम कहते हैं वो भी इससे तैयार किया जाता है। और इसके अंदर विटामिन जो है प्रचुर मात्रा में होता है। विटामिन ए, बी, सी इसके अंदर मिलता है। और ये आपके कोलेस्ट्रॉल, बीपी को कंट्रोल में रखता है, आपके ये वेट को ये लॉस करता है यदि आप इसको सही तरीके से नियमित रूप से अगर आप इसका सेवन करते हैं। और स्किन के लिए भी ये काफ़ी अच्छा होता है। इसके अंदर विटामिन ई भी पाया जाता है और ये आपके इम्यून सिस्टम को काफ़ी स्ट्रॉन्ग रखता है। तो इसके अंदर बहुत सी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, काफ़ी यूज़फुल ये फ्रूट है। दिखने में तो काफ़ी सुंदर है, ornamental की तरह ये फ्रूट है। और जब ये प्लांट्स में ये इस तरह से फ्रूट लगे रहते हैं, ये प्लांट्स काफ़ी दिखने में काफ़ी सुंदर दिखता है और इन फ्रूट्स को तोड़ने का मन नहीं करता और काफ़ी ये लगे हुए काफ़ी सुंदर लगते हैं। लेकिन इसके अंदर मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ भी हैं, तो इसका हम यूज भी कर सकते हैं। तो अब हम इसके लिए किस प्रकार का सॉइल मीडिया का हम इसमें यूज़ करें, तो दोस्तों मैं आपको बताऊं कि इसके लिए हमें जो सॉइल मीडिया लेना होता है वो वेल ड्रेन लेना होता है, जिसके लिए आप 40% नॉर्मल गार्डन सॉइल को इस्तेमाल कर सकते हैं और 30% उसमें आप रिवर सैंड और उसमें आप नीम खली, बॉन मिल का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और फर्टिलाइज़र में आप लीफ मोल्ड यानी कि पत्ती की खाद और कावडंग, वर्मी कंपोस्ट जो भी आपके पास अवेलेबल है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और लेकिन आपको इसके लिए जो सॉइल तैयार करनी है वो वेल ड्रेन होनी चाहिए, उसमें वाटर लॉगिंग नहीं होनी चाहिए। यदि इसमें ओवर वाटरिंग या वाटर लॉगिंग हो गई तो ये आपकी प्लांट्स की जो लीफ हैं उसमें क्लोरोसिस पैदा कर देता है, आपके पत्ते पीले पड़ने चालू हो जाएँगे और ये टुकनी से ये विल्टेड होने चालू हो जाएँगे। और फ्लावरिंग के टाइम पे यदि आपने इसमें ओवर वाटरिंग कर दी तो आपके जो इस प्लांट्स में जो जितनी भी फ्लावरिंग होगी वो आपकी सारी गिरनी चालू हो जाएगी, जिससे आपके प्लांट्स में जो हैं फ्रूट्स बिल्कुल नहीं लगेंगे। तो इसलिए फ्लावरिंग के टाइम पे आपने इसको जो वाटरिंग करनी है बिल्कुल देख के करनी है। आप इसको वाटरिंग तभी करें जब आपको ये लगे कि इसकी जो ऊपर की सॉइल है पूरी तरह से ड्राई हो चुकी है, क्योंकि इसको सॉगी सॉइल बिल्कुल पसंद नहीं है। और आप इसको दो तीन इंची तक इस तरह से आप खोद के देख लें, जब आपको लगे कि ये ड्राई हो चुकी है तभी आप इसको वाटरिंग करें। और इसको हमने कंपोस्टिंग साल में दो बार करनी है। एक तो जिस समय इसका ग्रोइंग सीज़न होता है, जिस समय ये बरसात से पहले हम इसको फर्टिलाइज़ कर सकते हैं। आप बरसात से पहले इसमें नीम खली और दूसरा कोई सा भी कंपोस्ट, चाहे काउडंग हो, वर्मी कंपोस्ट हो या पत्ती के खाद हो, उसमें आप नीम खली का इस्तेमाल करके आप अपने इस प्लांट्स को दे सकते हैं। और लेकिन बरसात के बाद भी हमें इसको कंपोस्टिंग की ज़रूरत होती है विंटर सीज़न से पहले, जब इसमें फ्लावरिंग चालू होती है उससे पहले हमें इसको कंपोस्टिंग करनी होती है। हम उस समय आपको बरसात के बाद इसकी सॉइल को पूरी चारों तरफ से अच्छी तरह से इसको गोड़ के, उसको खोद के, इसके जो भी डेड रूट्स हैं, बरसात के बाद जो भी डेड रूट्स वगैरह हो जाती हैं या जो रूट्स इसकी अपरूट हो जाती हैं, ऊपर आ जाती हैं, उसको हमें सारा इससे रिमूव कर देना है और फिर हमने इसको फर्टिलाइज़ करना है। फर्टिलाइज़ में हम कोई सा भी कंपोस्ट इसको दे सकते हैं, लेकिन हमें उसमें बॉन मील का इस्तेमाल करना है। उस समय हम इसमें जो भी हम इसको कंपोस्ट दें उसमें ट्वेंटी परसेंट जो है हम उसमें बॉन मील बॉन मील का इस्तेमाल करें और टेन परसेंट हम उसमें नीम खली और बाकी जो सेवेंटी परसेंट है उसमें हम कोई भी इसमें कंपोस्ट का यूज़ करके हम अपने इस प्लांट्स को दें और फिर उसके ऊपर हमें वाटरिंग करनी है। और फिर उसके बाद हमें वाटरिंग इसमें को तभी करनी है जब इसकी सॉइल्स आपको ये लगे कि ऊपर से ये ड्राई हो चुकी है। और फ्लावरिंग के टाइम पे हमें वाटरिंग इसे बिल्कुल प्रॉपर तरीके से करनी है, ओवर वाटरिंग बिल्कुल नहीं करनी, अदरवाइज़ आपकी जो फ्लावर हैं वो गिरने चालू हो जाएँगे। और क्योंकि जिस समय इसमें फ्लावरिंग चालू होती है, फ्रूटिंग चालू होती है, उस समय इसको फास्फोरस और कैल्शियम पोटास की आवश्यकता होती है, जो कि बॉन मिल से ये पूरी करता है। यदि आपके पास बॉन मिल ना हो तो आप एक्सएल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन एक्सएल काफ़ी स्लो रिलीज़ है और आप उसकी जगह स्टोन डस्ट का भी आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। और यदि आप इन बातों का ध्यान रखेंगे तो ये आपको काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग और फ्रूटिंग देगा और आपका प्लांट भी इस तरह से काफ़ी सुंदर आपकी गार्डन की शोभा बढ़ाएगा। होप कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा और यदि ये आपको पसंद आया तो उसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।